नमस्कार, आप सुन रहे हैं Radio Hindustan और मैं हूं आपके साथ मनीषा। Radio Vastu में आज हम बात करेंगे श्री गणेश जी के बारे में। मित्रों, माना जाता है और ऐसा होता भी है कि गणेश जी को विघ्न विनाशक कहा जाता है और जब भी हम कोई कार्य शुरू करते हैं तो सबसे पहली जो पूजा होती है वो गणेश जी की होती है, उनका ही नाम और ध्यान किया जाता है, क्योंकि कहते हैं कि गणेश जी की कृपा से ही हमारे सारे कार्य निर्विघ्न सफलतापूर्वक संपन्न होते हैं। तो आज हम बात करेंगे, बताएंगे आपको घर में सजी भगवान गणेश की मूर्ति कैसी होनी चाहिए। तो सोशल मीडिया की ये जानकारी हम आपसे साझा कर रहे हैं। सभी घरों में भगवान गणेश जी की एक मूर्ति होती है, किंतु कई घरों में एक से अधिक होती है। गणेश जी की मूर्ति खरीदते वक्त कुछ बातों का ज़रूर ध्यान रखना चाहिए। तो बताते हैं आपको कि घर में सजी भगवान गणेश जी की मूर्ति वास्तु के अनुसार कैसी होनी चाहिए। मूर्ति का रंग, सबसे पहली बात है कि गणेश जी के प्रत्येक अवतार का रंग अलग-अलग है, परंतु शिव पुराण के अनुसार गणेश जी के शरीर का मुख्य रंग लाल तथा हरा है। इसमें लाल रंग शक्ति और हरा रंग समृद्धि का प्रतीक माना जाता है। इसका अर्थ है कि जहाँ गणेश जी हैं वहाँ शक्ति और समृद्धि दोनों का वास है। आत्मविकास या सर्वमंगल की कामना करने वालों के लिए सिंदूरी रंग के गणपति की स्थापना करना चाहिए। धन समृद्धि की चाह रखने वाले पीले रंग की मूर्ति में हरे रंग के उपयोग वाली मूर्ति रखें। वास्तुशास्त्र के अनुसार सफ़ेद रंग की गणेश मूर्ति उन लोगों के लिए है जो शांति और समृद्धि चाहते हैं। अब बात करते हैं गणेश जी की मूर्ति की विशेषता की। तो वो क्या है? मूर्ति में उनके बाएं हाथ की ओर सूंड घूमी हुई हो, इस बात का ध्यान रखना चाहिए। दाएं हाथ की ओर घूमी हुई सूंड वाले गणेश जी हठी होते हैं तथा उनकी साधना और आराधना बड़ी कठिन होती है। गणेश जी को मोदक पसंद है और उनका वाहन मूषक अति प्रिय है। अतः ध्यान रखें कि मूर्ति में मोदक या लड्डू और चूहा अवश्य होना चाहिए। गणेश जी की चार भुजाएं हैं। पहले हाथ में अंकुश, दूसरी भुजा में पाश, तीसरी भुजा में मोदक और चौथी भुजा से वे आशीर्वाद दे रहे हैं। घर में पंचमुखी मूर्ति रखने के पूर्व किसी वास्तु विशेषज्ञ से जरूर सलाह ले लेना चाहिए।
अब बात करते हैं मूर्ति के आकार की। शास्त्र के अनुसार पूजा घर में रखी जाने वाली देवी देवताओं की प्रतिमाओं का आकार तीन इंच से अधिक नहीं होना चाहिए या हमारे अंगूठे की लंबाई के बराबर ही मूर्तियाँ रखना चाहिए। अंगूठा के आकार से बड़ी मूर्तियाँ घर के मंदिर में नहीं रखना चाहिए। बड़ी मूर्तियों की पूजा में कई नियमों का पालन करना आवश्यक होता है और इनकी पूजा में त्रुटि होना अशुभ माना जाता है और पुण्य लाभ भी प्राप्त नहीं हो पाता। हालांकि गणेश जी की मूर्ति आप कम से कम एक फीट की रख सकते हैं। अब बत, अब जो बात आती है वो है कि कितनी रखें मूर्तियाँ। तो इसके लिए एक श्लोक है, ग्रहे लिंग द्वयम नाच्यम गणेश त्रितयम तथा शंख द्वयम तथा सूर्यो नार्च्यो शक्ति त्रयम तथा द्वे चक्रे द्वारका यास्तु शालग्राम शिलाद्वयम तेषां तु पूजने नैव उद्वेगम प्राप्नुयात गृही। अर्थात घर में दो शिवलिंग, तीन गणेश, दो शंख, दो सूर्य, तीन दुर्गा मूर्ति, दो गोमती चक्र और दो शालिग्राम की पूजा करने से गृहस्थ मनुष्य को अशांति होती है। अब बात करते हैं कि मूर्ति की स्थापना की दिशा क्या होनी चाहिए। वास्तु विशेषज्ञों के अनुसार घर में गणेश जी की मूर्ति रखने के लिए पश्चिम, उत्तर और उत्तर पूर्व दिशा सबसे अच्छी जगह है। याद रखना चाहिए कि सभी गणेश प्रतिमाओं का मुख उत्तर दिशा की ओर होना चाहिए। आशा करते हैं ये जानकारी आपके लिए अत्यंत लाभदायक और फलदायक सिद्ध होगी। ओम श्री गणेशाय नमः। तो करते रहिए काम और सुनते रहिए Radio Hindustan. श्री गणेश जी की कृपा हम सभी पर हमेशा बनी रहे और हमारे सभी कार्य निर्विघ्न संपन्न होते रहे, ऐसी कामना के साथ लेती हूँ आपसे विदा। मिलती हूँ अपनी एक नई जानकारी के साथ।